नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम नागरिक शास्त्र का अध्ययन कर रहे हैं और हमारे समक्ष अभी सातवीं कक्षा का नागरिक शास्त्र, जिसके पाठ्य पुस्तक का नाम है सामाजिक एवं राजनीतिक व्यवस्था वॉल्यूम टू, भाग दो। बच्चों, मैं आपको बता दूं कि सामाजिक एवं राजनीतिक व्यवस्था नाम की जो पुस्तक है उसका तीन वॉल्यूम है। एक वॉल्यूम हम लोग छठी कक्षा में पढ़ चुके हैं, अभी दूसरा वॉल्यूम हमारे सामने है जो सातवीं कक्षा के लिए है, और एक तीसरा वॉल्यूम भी आपको पढ़ना है बच्चों, जिसका नाम होगा सामाजिक एवं राजनीतिक व्यवस्था थ्री, जो कि आप आठवीं कक्षा में पढ़ेंगे। तो बच्चों, आप स्क्रीन पे बने रहें और आप देखें, सातवीं कक्षा का पहला चैप्टर है आपका लोकतंत्र। तो आज हम यह जानने का प्रयास करेंगे कि लोकतंत्र क्या है, यह जानने का प्रयास करेंगे कि लोकतंत्र राजतंत्र से कैसे अच्छा है, और हमारे देश के परिप्रेक्ष्य में जब हम बात करेंगे बच्चों, तो ये भी जानने का हम प्रयास करेंगे कि लोकतंत्र के तहत आज़ादी के बाद से हमारे देश का कितना विकास हुआ, हमारे जो जीवन मूल्य हैं वो लोकतंत्र के अंतर्गत कितने सुरक्षित हैं, और हमारा देश इस लोकतंत्र की छत्र छाया में कैसे आगे बढ़ रहा है। तो कई बातों को हम आज जानने का प्रयास करेंगे। बच्चों, आपके समक्ष जो तस्वीर है वो हमारे संसद भवन की तस्वीर है, ठीक है। और ये संसद भवन दिल्ली में, नई दिल्ली में है। तो हम आगे बढ़ते हैं और आपके पहले अध्याय जिसका नाम है लोकतंत्र, उसको हम, उसकी हम शुरुआत करते हैं। तो बच्चों, यहाँ पे लिखता है लोकतंत्र का अर्थ होता है जनता का शासन। लोकतंत्र का क्या अर्थ होता है? लोकतंत्र का अर्थ होता है जनता का शासन। कैसे जनता का शासन कैसे हो सकता है? क्या यहाँ कोई राजा नहीं है? इसका जवाब है बच्चों, नहीं, यहाँ कोई राजा नहीं है। भले ही हमारी कोई प्रत्यक्ष भागीदारी इसमें न भी दिखती हो, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से ये जनता का शासन है और हम सभी लोग इस शासन के भागीदार हैं, इस शासन में हम भागीदार हैं। तो सबसे पहले जो आपके समक्ष जो पृष्ठ है बच्चों, इस पृष्ठ को आप ध्यान से देखिए। लोकतंत्र का अर्थ होता है जनता का शासन। यह शासन की एक व्यवस्था है जिसमें आम लोगों की सहमति की आवश्यकता होती है। बच्चों, आप अपने अगल-बगल आप देखेंगे तो किस प्रकार से पंचायत के चुनाव होते हैं, कैसे विधानसभा के सदस्यों का चुनाव होता है, कैसे लोकसभा के सदस्यों का चुनाव होता है और उस चुनाव में हमारी भागीदारी होती है। हम अपनी भागीदारी सुनिश्चित करते हैं, हम अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं, हम अपना प्रतिनिधि चुनते हैं और वे प्रतिनिधि जाकर दिल्ली में केंद्र सरकार बनाती है या फिर अपने अपने राज्य में, यदि हम झारखंड राज्य के बारे में बात करें तो रांची में हमारी सरकार बनती है, जो कि हमारी राज्य सरकार होती है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ और महत्वपूर्ण चीज़ों को। बच्चों, आप देख रहे होंगे यहाँ लिखा हुआ हिस्ट्री स्टैंडर्ड सिक्स। इसकी क्या आवश्यकता है बच्चों? इसकी आवश्यकता इसलिए है क्योंकि अध्याय छः, जिसका नाम है प्राचीन राज व्यवस्था, इस चैप्टर के अंतर्गत बच्चों हमने छठी कक्षा में यह जान लिया था कि सन उन्नीस सौ बावन से ही हमारे देश में चुनाव होते आ रहे हैं। तो इस प्रसंग का उल्लेख मैं सिर्फ इसलिए कर रहा हूँ कि आप उस चीज़ को याद कीजिए कि आपको छठी कक्षा में ही ये बात बता दी गई थी कि उन्नीस सौ बावन ईस्वी से अब तक आम चुनाव के जरिए हम अपने जनप्रतिनिधियों का चयन करते आ रहे हैं, जो हमारे देश की शासन व्यवस्था को चलाते हैं। तो कहीं ना कहीं छठी कक्षा में भी हमने इसके बारे में जाना है, लेकिन बच्चों वो इतिहास की पाठ्यपुस्तक थी, ना कि नागरिक शास्त्र की। चलिए कुछ और आगे बढ़ते हैं। लोकतंत्र में जनता की भागीदारी दो तरीके से होती है। एक तो कि डायरेक्ट पार्टिसिपेशन, जिसको हम लोग प्रत्यक्ष भागीदारी कहते हैं, और दूसरा है इनडायरेक्ट पार्टिसिपेशन, जिसका नाम है, जिसको हम लोग हिंदी में कह सकते हैं अप्रत्यक्ष भागीदारी। बच्चों, आप सोच रहे होंगे कि शासन में हमारी प्रत्यक्ष भागीदारी कैसे हो सकती है। बच्चों, वास्तव में जो छोटे देश हैं, नगर राज्य हैं, जैसे कि इसका उदाहरण हम लोग स्विट्जरलैंड में पाते हैं। बच्चों, यूरोप का एक देश है स्विट्जरलैंड। आगे हम लोग पढ़ेंगे कि प्रत्यक्ष भागीदारी क्या होती है और अप्रत्यक्ष भागीदारी क्या होती है। इसको हम लोग कुछ आगे चलते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले आप देखिए प्रत्यक्ष लोकतंत्र या प्रत्यक्ष भागीदारी। प्रत्यक्ष लोकतंत्र में सभी नागरिक सारे महत्वपूर्ण नीतिगत फैसलों पर मतदान करते हैं। मतलब जैसे मान लीजिए कोई भी नीतिगत फैसला लेना है तो उसमें सीधे-सीधे जनता की भागीदारी होती है। इसे प्रत्यक्ष कहा जाता है क्योंकि सैद्धांतिक रूप से इसमें कोई प्रतिनिधि यानी कि रिप्रेजेंटेटिव या मध्यस्थ या कि मीडिएटर नहीं होता। सभी प्रत्यक्ष लोकतंत्र छोटे समुदाय या नगर राष्ट्रों में है, उदाहरण के लिए स्विट्जरलैंड। ठीक है बच्चों, आगे लोकतंत्र में जो सबसे एक महत्वपूर्ण शब्द होता है पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव, इसको भी हम लोग जानेंगे, जिसको कि हम लोग जन प्रतिनिधि कहते हैं। एक और महत्वपूर्ण चीज़ है बच्चों, जिसको हम लोग कहते हैं यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, है ना, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। इसका मतलब क्या है बच्चों, आज़ादी के बाद जब हमारे देश में पहला लोकसभा का चुनाव हुआ तो उसमें जो भी 21 वर्ष के जो का जो व्यक्ति था, बाद में इस उम्र सीमा को घटाकर 18 वर्ष की गई है, तो जो 21 वर्ष की जो उम्र सीमा के अंतर्गत जो भी व्यक्ति आते थे उस समय हमारे देश में, तो उनका ना जाति देखा गया, ना लिंग भेद देखा गया, ना वो किस समाज को बिलोंग करते हैं ये देखा गया, है ना, कि वो पढ़े लिखे हैं कि वे निरक्षर हैं, कि वे बौद्धिक रूप से बहुत संपन्न हैं, कृषक हैं, मजदूर हैं, क्या हैं, ये कुछ नहीं देखा गया बच्चों। सीधे सीधे एक व्यक्ति और एक मत, चाहे वो महिला हो अथवा पुरुष हो, धनी हो या निर्धन हो। तो इस चीज़ को हम लोग कहते हैं सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। कहने का मतलब कि जो 21 वर्ष की उम्र का होगा, उन्नीस सौ बावन के अनुसार बता रहा हूँ बच्चों, आज तो यह उम्र सीमा 18 वर्ष हो गई है, तो वो ऐसा हर व्यक्ति देश का नागरिक होता है और चुनाव प्रक्रिया में वो एक, एक जो मतलब सिटीजन होता है, हमारे देश का वो नागरिक होता है। ठीक है, अब हम लोग जानते हैं बच्चों लोकतंत्र का विकास एवं इसकी लोकप्रियता। मतलब बच्चों हम कहना ये चाहते हैं कि लोकतंत्र का विकास एक दिन में तो नहीं ना हो गया बच्चों। आप शुरू से आप पढ़ते आ रहे हैं कि किसी देश में एक राजा हुआ करते थे, मतलब इतने राजाओं का जिक्र हम लोग देखते हैं, चाहे वो मध्य युग हो या प्राचीन काल हो, यदि हम लोग गुप्त काल की बात करें, मौर्य काल, काल की बात करें, है ना, हर्षवर्धन काल की बात करें, या कि हम लोग दिल्ली सल्तनत की बात करें, है ना, और या हम मुगलिया सल्तनत की बात करें, किसी भी समय की बात करें, राजा महाराजा तो होते थे। तो ये जो गणतंत्र या लोकतंत्र की व्यवस्था आज जो हम देख रहे हैं, तो ये एक दिन में तो नहीं आ गया। तो ये चीज़ें कहाँ से शुरू हुई, ये हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। तो बच्चों, हम मैं आपको बता देता हूँ कि लोकतंत्र का विकास जो है वास्तव में उसकी कुछ जड़ें प्राचीन भारत में भी पाई गई हैं और यूनान देश में भी लोकतंत्र का थोड़ा वर्णन हम लोग देखते हैं। मतलब हम लोगों को कुछ ऐसे आधार मिलते हैं जिससे हमको पता चलता है कि लोकतंत्र का विकास भारत में और यूनान में, जिसको हम लोग ग्रीस कहते हैं, यूनान बच्चों यूरोप का एक देश है, तो चलिए पहले आप इस पेज पे फोकस कीजिए, लोकतंत्र का विकास एवं इसकी लोकप्रियता। प्राचीन काल से ही भारत एवं यूनान में लोकतंत्र के उदाहरण मिलते हैं। यूनान के कई विद्वानों ने मानव समानता की वकालत की थी। मानव समानता लोकतंत्रीय व्यवस्था का एक प्रमुख गुण है। इस तरीके से उन्होंने लोकतंत्र का नैतिक आधार निर्मित किया था। आपने पिछली कक्षा यानी कि क्लास सिक्स में इतिहास की पुस्तक में लिच्छवी एवं वज्जी गणराज्यों की शासन प्रणाली के बारे में पढ़ा। इसको याद रखिएगा बच्चों, लिच्छवी एवं वज्जी, उनकी शासन प्रणाली जो थी वो गणतंत्रीय थी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ बच्चों कि उस समय पूर्ण लोकतंत्र था जो आज है, वैसा नहीं, लेकिन उनकी शासन प्रणाली गणतंत्रीय थी। लेकिन अधिकांश राज्यों में राजतंत्र ही था। कालांतर में यानी कि बाद में विश्व में राजतंत्र एवं एकतंत्र की शासन प्रणाली स्थापित हुई। जैसा कि आप जानते हैं कि राजतंत्र में यानी कि जिस राजा रानी का जो शासन होता है उसमें शासन की बागडोर किसके हाथ में होती है? राजा के हाथ में होती है। अंतिम निर्णय किसके हाथ में होता है? राजा के हाथ में होता है। और राजा यदि अच्छा प्रशासक है, योग्य है, तब तो प्रजा खुश, और यदि राजा निर्दयी होता था तो प्रजा को अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। तो कहीं ना कहीं बच्चों राजतंत्र का जो दोष है ना, उसी से लोकतंत्र की उत्पत्ति हुई है। स्क्रीन पे देखिए बच्चों, लोकतंत्र की प्राचीन जड़ें भारत और यूनान देश से जुड़ी हुई हैं। ये यूनान देश का एक चित्र है बच्चों। देखिए यहाँ पे है ग्रीस यानी कि यूनान। यूनान यूरोप का एकमात्र ऐसा देश है जहाँ प्राचीन काल में गणतांत्रिक व्यवस्था के प्रमाण मिले हैं। और बच्चों ये है लिच्छवी गणराज्य, इसको हमने विशेष करके फोकस करके अलग से दिखाया है एरो मार्क से। आप उत्तर बिहार में आप देख सकते हैं वैशाली और वज्जी, ये ये क्षेत्र आज जो है वैशाली कहलाता है। लिच्छवी गणतंत्र भारत का सबसे पुराना लोकतंत्र माना जाता है। यह बिहार राज्य में स्थित था, जिसे आज हम वैशाली के नाम से जानते हैं। अब जहाँ तक बच्चों राजतंत्र की बात है, राजतंत्र को अंग्रेजी में मोनार्की कहा जाता है और इसमें जो किसी देश का जो प्रधान होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? राजा कहते हैं। आप देख सकते हैं चित्र पे, चित्र में कि ये जो राजा हैं इन्हीं के हाथ में सब कुछ है, है ना। यही कानून के ज्ञाता भी हैं, यही सबसे बड़े सेनापति भी हैं, यही सबसे बड़े वित्त मंत्री भी हैं। हालांकि बहुत सारे लोग इनके सपोर्ट के लिए होते थे, लेकिन मूल शक्ति किसमें केंद्रित होती थी? राजा में, है ना। तो चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। लोकतंत्र का विकास एवं इसकी लोकप्रियता।
बच्चों, मैं आपको बता देता हूँ कि लोकतंत्र के विकास के क्रम में राजतंत्र से इसका भिड़ंत हुआ। भिड़ंत होने का मतलब यह है बच्चों कि राजतंत्र के साथ लोकतंत्र की लड़ाई हुई और ये लड़ाई कुछ खास देशों में हुई है, जैसे कि फ्रांस में और रूस में, है ना? फ्रांस में और रूस में वहाँ के राजाओं के साथ द्वंद्व हुआ पब्लिक का, यानी कि जनता का। तो चलिए इसे मैं पढ़ता हूँ, आप सुनिए। अतः लोगों ने इस व्यवस्था का विरोध करना प्रारंभ किया और फ्रांस, रूस, अंग्रेजी में लिखा हुआ बच्चों, फ्रांस, रसिया, रूस पढ़िएगा ना, जैसे कई देशों में राजतंत्र का विरोध हुआ एवं इसके स्थान पर प्रजातंत्र को अपनाया जाने लगा। ये बच्चों, आप जब सीनियर क्लासेस में जाएंगे जाएंगे तो आप देखेंगे वहाँ फ्रांस और रूस के बारे में आप बहुत डिटेल्स आपको पढ़ने को मिलेगा। लोकतंत्र गणतंत्रीय व्यवस्था का विकसित रूप है। यह शासन की अन्य प्रणालियों में सबसे लोकप्रिय एवं स्वीकृत प्रणाली रही है। इस प्रणाली में प्रत्येक व्यक्ति को आगे बढ़ने का समान अवसर होता है। जनता की इच्छाओं को सर्वोच्च प्राथमिकता दी जाती है, बिल्कुल सही बात है। एवं उसके अधिकारों की सुरक्षा की जिम्मेवारी उसके द्वारा चुनी हुई सरकार को होती है। लोकतंत्र में लोगों को वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता रहती है। बच्चों, हम जो बोलना चाहते हैं, जिस मंच पे हम बोल सकते हैं, हम सरकार से प्रश्न पूछ सकते हैं, सरकार की आलोचना कर सकते हैं, सकारात्मक विरोध कर सकते हैं और बिना कोई शस्त्र उठाए हम हर तरह का विरोध हम कर सकते हैं। हम गलत नीतियों पे नहीं जा सकते हैं, लेकिन हम सही तरीके से हम प्रतिकार कर सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं, है ना। और सरकार भी क्या करती है, वो भी लोकमत के अनुसार काम करती है। यहाँ तक तो समझे बच्चों। अभी अभी हमने फ्रांस और रूस के बारे में बताया। देखिए, ये फ्रांस और रूस का मैंने नक्शा भी आप लोगों के समक्ष रखा हुआ है। यहाँ पे राजतंत्र का विरोध हुआ था, है ना बच्चों। अब थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं स्विट्ज़रलैंड के बारे में। अभी अभी मैंने बच्चों आप लोगों को बताया था कि स्विट्ज़रलैंड में क्या है, डायरेक्ट जो है लोकतंत्र का मतलब सीधे सीधे बहुत सारे ऐसे चुनाव हैं जिसमें कि सारे लोग उसमें शामिल हो जाते हैं प्रत्यक्ष रूप से, है ना। तो देखिए, लोकतंत्र में सरकार का चयन कैसे होता है, इसका उत्तर इस बात पर निर्भर करता है कि लोकतंत्र प्रत्यक्ष है या अप्रत्यक्ष, माने कि डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में जनता मतदान के द्वारा, मतदान यानी कि वोटिंग के द्वारा अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से अपनी सरकार का चुनाव करती है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र में जनता सीधे अपने शासक का चुनाव करती है। स्विट्जरलैंड के कुछ संघीय छोटे इकाइयों में लोकतंत्र के प्रत्यक्ष रूप देखने को मिलते हैं। स्विट्जरलैंड में जनता एक बड़े मैदान में इकट्ठा होकर शासक चुनती है। बच्चों, आपको सुनकर बड़ा अजीब लग रहा होगा कि ऐसा भी होता है क्या? हाँ बच्चों, होता है। और अभी देखिए, ये स्विट्ज़रलैंड का नक्शा है, ये यूरोप का नक्शा है। देखिए स्विट्ज़रलैंड कहाँ पे है? ये फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रिया और इटली के ठीक बीचों बीच है, है ना, लाल रंग में दिखाया गया है। ठीक है बच्चों, इसको आप समझ रहे होंगे। और इसी के साथ बच्चों, मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। आगे आप इसी चैप्टर के अगले वीडियो में बने रहिएगा और आप झारखंड डीजी स्कूल ऐप भी डाउनलोड कर लीजिएगा, आपकी पढ़ाई थोड़ी सहज हो जाएगी उसके माध्यम से। तो अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही। इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। निश्चय ही आप लोकतंत्र के बारे में बेहतर समझ विकसित हो रहा होगा इन वीडियोज़ के माध्यम से। आप टेक्स्ट बुक भी लगातार पढ़ेंगे बच्चों, और किसी भी शब्द पे आपको कोई परेशानी होगी आप अपने शिक्षक से पूछेंगे, और आप वीडियो में भी कमेंट करके बच्चों कोई सवाल आप पूछ सकते हैं। तो ठीक है बच्चों, इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ और आप अगले वीडियो का इंतज़ार करें। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।